जय श्रीमन नारायन अगली टिपणी जोन हम कहब उँ रामानुजदास श्रीमान गट्टू वेनु गोपाल स्वामी द्वारा बताई गया है अध्याई छे आत्म सैयम योग श्लोक चालिस पार्धनेवेह नामुत्र विनासाह तस्य विद्यते नहीं कल्यानकृत कस्चित दुर्गतिम तातगच्छती वूम गीताचार ये श्रीकृष्ण परमात्मा अर्जुन सहित हम सबका आत्म सैयम योग के सिक्षा देता है परमात्मा कहाता है अर्जुन जे आत्म दर्शन या आत्म साक्षातकार के प्राप्ति के लिए प्रयास करत है उकर कभी पतन नहीं होत और उकभी नश्ट नहीं होत ऐसा साधाक ना केवल स्वर्गिय सुखों के अनभव करत है बल्कि आत्मदर्शन और आत्मसाक्षातकार में भी खुशी पावत है उका सांसारिक सुख सुधाएं भी प्राप्त होत है इसके मतलब है कि भले ही कि हो आत्मदर्शन या आत्मसाक्षातकार के खोज में बीच में रुख जाए या उसके खोज में कौनों रुकावट पैदा होए उसके लिए सांसारिक सुखों के कौनों कमी नहीं होत इसके अलावा इसके अनुसरण से आत्मदर्शन या आत्मसाक्षातकार के प्राप्ती हो थे अरजुन अब हम इस समझवब कि इस आत्मदर्शन या आत्मसाक्षातकार कैसे प्राप्त करा थे इस समझब महतोपूर्ण है कि जे व्यक्ति आत्मदर्शन या आत्मसाक्षातकार के खोज में बाधाओं या रुकावटों के सामना करते उका दोईनों पहलों में ही कौनों नुक्सान नहीं होत। इसके बजाए वे निसंदे हैं दोईनों प्रकार के सुखों के अनभाव करतिन, सांसारिक आनंद और आत्मदर्शन या आत्मसाक्षातकार के प्राग्पति के गहरा आनंद, उनके भलाई सुरक्षे तहाए और वे किसी भी तरह से नश्ट न होई हैं। इस प्रकार शुक्रिष्न परमात्मा हमें आत्मदर्शन या आत्मसाक्षातकार के मार्ग पर चले के लिए प्रेरित करते हुए एक प्रेणा दायक आश्वाशन प्रदान करता हैं। श्रीकिष्ण परमात्मा के सिक्षाओं पर ध्यान करते हुए उनके आस्वाशन का लगातार याद करते हुए और आत्मदर्शन या आत्मसाक्षातकार की ओर बढ़ते हुए आओ हम सब इमानदारी से श्रीकिष्ण परमात्मा के शब्दों का दोहराई पार्धनेवेखनामुत्र विनासहातस्यविद्यते नहीं कल्यानकृतकस्चित दुर्गतिम्तातगच्छती श्रीमत भगवत गीता के पूरा निचोड श्रीकृष्ण परमात्मा अध्याय 18 के श्लोक 65 से 70 के आठ कर्मों में रख दे हैं श्रीकृष्ण कहन ए आठ बात माने वाले पे हमार्स नहीं है ये भगतन की हम हर प्रकार से सुलक्षा करें श्रीकृष्ण परमात्मा द्वारा कही पूरी श्रीमत भगवत सुने के बाद अर्जुन कहन करिष्ये वचनमतव माने क्रिष्ण हम तोरे कहे अनुसार ही करब यह कारण क्रिष्ण अर्जन पे हर तरह की विजय और सफलता के अनुकंपा करण चला हमों परमात्मा के वचन दी कि हम भी यह आठ करम करब यह वचन से बढ़के कौनों पूजा तप या या यग्यनाहिव हम यह आठ वचन का हब आप सब जने एका अपने मने और बुद्धी में विचार करें यह प्रकार श्रीकिष्ण के निजवचन देज समय परमानन से प्रकाशित श्रीकिष्ण के मुख मंडल के अनुभूती भी करें जह श्रीमन नारायन हमरे आठ वचन यह हैं हमार प्रथम वचन हे श्रीमन नारायन आपके निर्दा शानसर हम आपके ध्यान और चिंतन करब हमार दूसर वचन हे श्रीमन नारायन आपके समझाय अनुसर हम सदा आपके भगत रहब हमार तीसर वचन हम आपन सारा कर्म आपके संतोष और सेवा के लिए ही करब हमार चौथा वचन जैसा आप कहें हमका पूरा विश्वास है कि हम आपके हैं और हम सदा आपका करबध नमस्कार और पूजन करब हमार पांचवा वचन हे श्रीमन नाराण अध्या अठारा स्लोक चाचट में आपके कथन मा मेकम शरणमबरजा अनुसार केवल आपकी शरणागत के बाट कही बाट स्रीमन नारायन हम केवल आप एक शरण में आए हु 씨 हमरा छटा वचन हे श्रीमन नारायन, अध्याए 18, श्लोक 6 छट में आपे कहे मा शुचह मैं आपके शोक ना करे के उपदेश आनुसार हम शोक न करब। हमार साथमा वचन हे श्रीमन नारायन, आपने हमरे खातिर श्रीमत भगवत गीता देखे हम पे बड़ी कृपा किये हैं, हम नियम से एक श्लोक रोज सुनब यपढ़ब। हमारा आठ्वा वचन हे श्रीमन नारायन आपने सारे लोग के लिए गीता दी है जी भक्तन गीता के बारे हम नहीं जन दन हम उन तक आपके अलोकिक बतिया पचावे के प्रत्न करब अब हैं हम परमात्मा से अपन आठ वचन बताए श्रीमन नारायन कया वचन देब कि हर दिन जैसा वो कहें हैं हम वैसन करब या एक महान पूजा है आवा हम अपने अडिक विश्वास के साथ उनका अपन वचन दी कि हे श्रीमन नारायंड आप जैसा कही हैं हम वैसेन करब जैसा आप चही हैं वैसा ये व्यवहार करब और हम के वाल आपे के लिए काम करब श्रीमन नारायंड करिश्ये वचनम तब माने श्रीमन नारायंड हम आपके निर्देश आनुसार कारे करब सर्वं श्री कृष्णा पुण मस्तू जैश्री मन्नाराया पार्धनैवेह नामुत्र विनासह तस्य विद्यते नही कल्यानकृत कश्चित दुर्गतिम् तातगच्चती वूम् पार्धनैवेह नामुत्र विनासह तस्य विद्यते नही कल्यानकृत कश्चित दुर्गतिम् तातगच्चती स्रीमन्नारायाना करिश्येवचनम् तवा सर्वं श्री कृष्णार पनमस्तू जैश्रीमन्नारायाना जैश्रीमन्नारायान सबय भक्तन से विशिस अनुरूद हमरे जीवन में सारी चीजों में हम ततकाल और प्रभावी परिणाम चाहा थे यही की प्राप्ति के लिए प्रति दिन एक मिनिट वितीत करें और नारायानास्त्रम पढ़ेंगे नारायानास्त्रम प्राप्त करेंके खातिर नारायानास्त्रम वेबसाइट www.narayanaastrum.org पे जाएके पंजी करण में आपन नाम और एमेल दें आपके एमेल पे आपको एक नारायानास्त्रम पीडियेफ तुरंत मिल जाएए पीडियेफ में एक रामान स्लोक एक गीता स्लोक और एक विश्णु नामबा तीनों का एक साथ नारायास्त्रम कहा जात है प्रत्यग वेक्ति के इन स्लोकों के भिन भिन सय हो जहिजन पराप्त होत है जब सब 24 भक्तन के साथ प्रति दिन अपने नारायास्त्रम के पढ़त हैं या सुनत हैं तो सम्पूर्ण रामाण पारायान के एक माला श्छीमत भागध गीता पारायान के 38 माला श्री विश्णु साहस्त नाम स्त्रोत पारायन के 24 माला प्रति दिन पूरी होत ये एक ऐसा उलेखनी और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करेश निकलत एके लिए आप और आपके परिवार वाले तुरंद जाके आपन नारायन आस्तन प्राप्त करें जैश्री मरना रहाएं